उन सबी दोशी हमलावारों को तुरंद ग्रफतार किया जाए और उनके विरुद कड़ी कानूनी कारवाई की जाए साथ में जिगनेश मेवानी जी को समुचित सुरक्चम होईया कराई जाए और आइंदा ये ध्यान रखा जाए भाजपसरकार को गुजरात और केंसिक की सरकार को हमारे निवेदे ने ये ध्यान रखा जाए कि इस तरह की कारवाई दुवारा नहीं हो बरदास नहीं की जाएगी आज के बाद सांकेतिक विरोध है आगे पूरे देश मांदोलन किया जाएगा अभी अभी जो आठ महा पहले उत्तर परदेश में चुना हुआ है उसमें 2% बोट बीजेपी का घट करके 49% रह गया जिसमें की 325 एमेले बनकर के सरकार बनाई अभी जो पहली तारिक को रिजल्ट आया है एक दिसम्बर को नगर निगम नगर पाली का नगर पंचाथ के जो चुना हुए है उसमें बीजेपी कितनी धरासाई हुई है ये उनको अंदाजा हो गया है लेकिन टीवी पे आकरके अखबार में आकरके अपनी चाती पीट रहें अपनी फीट होकर रहें कि हमने उत्तर परदेश जीत लिया जबकि सच्चाई ये है कि नगर निगम उत्तर परदेश में 16 है चोहदे वो जीते हैं उसमें वास्ते में फिस नंबर पाई है दो बसपाने जीती है उसके बाद इस्थिती ये है कि एक सो अठान में नगर पाली गाए है उत्तर परदेश में उसमें से केवल और केवल सत्तर जीती है बीजेपी एक सो अठाईस हा रही है इसी तरह से नगरपंच है जो उत्तर परदेश के अंदर 438 है उसमें से केवल 100 सीटे बीजेपी के पक्समा गई है 338 सीटे वहाँ भी बीजेपी आ रही है यदि आज उत्तर परदेश में सवा सदोकार पार सदोका उसत लगा जाए तो केवल और केवल 18.3% पर बीजेपी जीत करके आई है जबकि वहाँ आज सासन बीजेपी का जाद़ जीत नी चाहिए थी गुंडा गर्दी का भी अपना जो भी परियास किया गया लेकिन वहाँ आज 82-83% पर बीजेपी हार रही है ये इस्तिती वहागी बन चुकी है और जो बोट 49% साथ महीने पहले आज पूरा टोटल करा लिए केवल और केवल बीजेपी के पक्समें 22.5% मद्दान हुआ है तो कहा 49 और कहा 25 इसी उत्तर पर देश के चुनाओ से आज बीजेपी बहुत परेसान है और वो परेसान होकर के उन्हें दीख रहा कि गुजरात में भी तुमारी जमीन खिसक रही है गुजरात में उनको कुछ मिल नहीं रहा है इसलिए ही ये कभी मेवानी पे, कभी पार्टीदार पे, कभी अन्मे पे हमला किया जा रहा है और अन्में जो छोट-छोटी पार्टिया है उन्हें मिला करके चुनाओ लटने का पर्यास किया जा रहा है लेकिन ये अपने परियास में सफल नहीं होंगे नहीं होंगे नहीं होंगे जब BJP का वहाँ का रिजल्ट आएगा आपको पता पढ़ जाएगा कि 15 साल की सरकार गुजरात की किस तरह से गई है आज BJP के जो काम है वो किसी से छिपे नहीं है पूरे देश को नोट बंदी करके किस तरह से फरिशान किया गया है उसके बाद GST लगा करके देश को बरबाद किया गया है और BJP वाले लोग और BJP के मुख्य मंतरी और BJP के परधान मंतरी जन्ता के बीच में आकर कर क्या रहे केवल और केवल जूट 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 का सहरा ने रहे इसके अलाओ उनके पास कुछ है नहीं यदि कोई काम की पूछता है तो केवल एक ही बात काता है कि 70 साल का कांगरेस का रोना दोना दोते हैं कि कांग्रेस ने ये किया सत्तर साल पहले उसको सुधार रहे हैं, अरे वे कफ तक सुधार होगे, चार साल में भी कुछ सुधार नहीं है, केवल उत्तर पर्देश में होड़ा पंजाब में हर्याना में राजिस्तर में गुजरात में, इन चार साल के अंदर लोधी ने कोई भ क्या किसल् Assistance इसलिए वहां भाई जी नेशमियानी पर हमला किया गया है लेकिन इससे जीडिनेश मियमानी जी खतास नहीं हुए, इससे बाली समाज में जो और एक जुफता ही है जो बी जैपी के कुछ कैंडिडेट वहां जीतने वाले थे, आने वाले चनाव में उनने भिह झाल